Hello friends, kanchan ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे आलू की बहुत ही टेस्टी और khasta Kachori, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से इसे बनाना बताऊंगी, बिल्कुल परफेक्ट तरीके, ताकि आप भी बिल्कुल ऐसे ही इस Kachori को बनाकर तैयार कर सकें। और इस समय बारिश का सीज़न चल रहा है, तो बारिश में इस गर्मा गर्म Kachori को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने गेहूं का आटा लिया है। आप चाहो तो आधा गेहूं का आटा और आधा मैदे से इसे बना सकते हो। तो सबसे पहले इसमें हम एक चम्मच अजवाइन डालेंगे, हाथों से ऐसे क्रश करके। इसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, मतलब बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है, एक छोटा चम्मच इसमें डाल देना है। और अब मोयन के लिए आप इसमें देसी घी या फिर ऑयल का भी यूज कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। घी यूज करने से थोड़ी सी खस्ता बनती है Kachori. तो यहाँ पर हमने घी का यूज किया है। अच्छे से मिला लेंगे सभी चीज़ों को। तो यहाँ पर सारी चीज़ें जो अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। ये नॉर्मल पानी है रूम टेम्परेचर का। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम आटा को गूँथ कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ज़्यादा नरम आटा को नहीं गूँथना है, थोड़ा सा सख्त रहेगा रोटी के आटे से। ये देखिए, Kachori का आटा जो होता है थोड़ा सा सख्त रहता है, तभी Kachori जो है खस्ता बनती है। तो यहाँ पर हमने बिल्कुल अच्छे से आटा लगा लिया है। अब इसे हम ढक कर के साइड में कर देंगे और इसके बाद हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने आलू को उबाल कर छील कर ले लिया है और इसे हम हाथों से या फिर मैसर से मैश कर लेंगे। आप अपने हिसाब से आलू लीजिएगा। मैं यहाँ पर थोड़ा सा मतलब ज़्यादा स्टफिंग बना रही हूँ, इसलिए ज़्यादा आलू लिया हमने। और तेल को गरम करेंगे कढ़ाई में। इसके बाद इसमें जीरा और हींग डाल देंगे। इसको हल्का सा चटकने देंगे। ये देखिए, जीरा अच्छे से चटक गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च। तो आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से हरी मिर्च इसमें ऐड कर देना। और मिर्च को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कुछ सेकंड में ही मिर्ची जो है फ्राई हो जाती है। इसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और दरदरी कुटी हुई धनिया। आप चाहो तो यहाँ पर साबुत धनिया भी ऐड कर सकते हो या फिर धनिया का पाउडर ऐड कर सकते हो, जो आपको पसंद हो। तो धनिया और हल्दी को हल्का सा पकाएंगे कुछ सेकंड के लिए। इसके बाद इसमें हम मैश की हुई आलू डाल देंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। मतलब एक मिनट तक हमको मसाले के साथ आलू को भून लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे भून लिया है। अब इसमें हम कुछ और मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया एक बड़ा चम्मच आमचूर पाउडर और इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे।
अच्छे से मिला देंगे सभी चीज़ों को। आप चाहो तो इसमें मटर या फिर मूंगफली भी ऐड कर सकते हो। मैं थोड़ी सी ज़्यादा स्टफिंग बना रही हूँ, इसी स्टफिंग से मैं आलू का पराठा भी बना लेती हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। इसीलिए मैं इसमें मटर या मूंगफली का यूज नहीं किया है, क्योंकि पराठा बनाते समय पराठा जो है वो फट जाता है। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को डालने के बाद दो मिनट तक और पका लिया है। स्टफिंग हमारी बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी बनती है ये स्टफिंग। तो गैस का फ्लेम हमने ऑफ कर दिया है। अब इसमें डालेंगे हरा धनिया और अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पर हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी स्टफिंग बनकर रेडी हो गई है। इसे एक प्लेट में निकालेंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। पंखे की हवा में इसे रख देंगे तो ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद हम इसे कचौरियाँ बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारी स्टफिंग जो है अच्छे से ठंडे हो गई है। अब इससे हम कचौरियाँ बनाएंगे और इसके साथ हमने बनाया है ये छोला। अगर आपको ये छोला पसंद आया हो तो इस वीडियो की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से देखकर इस छोले को बना सकते हैं। और यहाँ पर हमने छोटी सी लोई तोड़ ली है आटे से। ये देखिए, आप अपने हिसाब से कचौरी को थोड़ा सा बड़ा या छोटा बना सकते हैं। इसे थोड़ा सा राउंड करेंगे और हल्का सा दबाकर चपटा करेंगे और इस तरह से इसे बड़ा करेंगे और कटोरी का शेप दे देंगे इस तरह से। और इसमें हम इस आलू की स्टफिंग को भर देंगे इस तरह से। आप अपने हिसाब से स्टफिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा भर सकते हैं। और इसके किनारों को हम हल्का सा दबाकर पतला करेंगे और चारों साइड से इसे कवर कर देंगे। ये देखिए, इसे घुमाते हुए इसमें हम इसको दबा देंगे। आप चाहो तो एक्स्ट्रा आटा को हटा सकते हो। और चकले पे हल्का सा ऑयल लगा लेंगे और इसी पे हम इसे रखेंगे और हल्का हल्का दबाकर इसे हम थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो एक कचौरी हमारी बन गई है। सेम तरीके से हम दूसरी कचौरी भी बना लेंगे। तो इस तरह से घुमाते हुए हम इसे कटोरी का शेप देंगे और इसमें हम स्टफिंग भर देंगे। आप अपने पसंद से थोड़ा कम या ज़्यादा स्टफिंग भर सकते हैं। मैं इसमें खूब ज़्यादा स्टफिंग भर रही हूँ। ये देखिए, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। अगर आपको कम पसंद है स्टफिंग तो आप इसमें कम भर सकते हैं। अच्छे से कवर करेंगे और इसे ऐसे घुमाते हुए इसे बंद कर देंगे। ये देखिए, जिस साइड से हमने इसे लॉक किया है, मतलब इसे बंद किया है, उसी साइड से हम इसे चकले पर दबाएंगे पहले, तो ये फटता नहीं है। और अगर आप चाहो तो इतना बड़ा इसे बना सकते हो, अगर आप चाहो तो इसे थोड़ा सा ऐसे दबाकर और भी बड़ा कर सकते हो। ये देखिए, हाथों से ही ये बड़ा हो जाता है, बेलने की ज़रूरत नहीं है इसको। तो अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं फ्राई करना है।
तेल में थोड़ा सा आटा डालकर हम इसे चेक करेंगे, तेल हल्का गर्म है तभी इसमें हम कचौरियाँ डालेंगे। ये देखिए, पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, फिर उसे ठंडा करके बिल्कुल हल्का सा गुनगुना रह जाए तभी इसमें कचौरियाँ डालना शुरू करना है आपको। हाई फ्लेम पर या फिर बहुत ज़्यादा तेल गर्म रहे तब उसमें कचौरियों को फ्राई नहीं करना है, नहीं तो कचौरियाँ ऊपर से पक जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी और खस्ता भी नहीं बनती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह से तेल गर्म होना चाहिए। एक एक कचौरी आपको बनाते जाना है और एक एक कचौरी इसमें डालते जाना है। ये देखिए, हल्की सी जैसे ही सिकेंगे एक साइड दूसरी साइड इसे पलटते जाना है एक एक कचौरी को। और गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है, हाई फ्लेम पर इसे नहीं फ्राई करना है। ये देखिए, अब कचौरियाँ जो है अपने आप ही फूलना शुरू हो गई हैं। तो अब यहाँ पर आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा तेज़ कर सकते हो। ये देखिए, जब सारी कचौरियाँ फूल जाएंगी तब हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा तेज़ कर देंगे और इसे गोल्डन कलर आने तक इसे पलटते हुए फ्राई करेंगे। ये देखिए, इस तरह से पलटते रहना है आपको बीच बीच में। और मैं आपको याद दिला दूं कि अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप वीडियो देखने के बाद लाइक करना भूल जाते हो। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से हमारी कचौरियाँ फ्राई हो रही हैं। ये देखिए, तो अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। बिल्कुल ये खस्ता बनी है। तो बिल्कुल जैसे हमने बताया है इसी तरीके से अगर आप भी बनाओगे तो बिल्कुल परफेक्ट और खस्ता कचौरी बनकर तैयार हो जाएगी। सारी कचौरी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हुई हैं, बिल्कुल अंदर तक ये कच्ची नहीं रहती हैं। ये देखिए, मैं आपको एक कचौरी अभी लास्ट में तोड़कर भी दिखाऊंगी। तो इसी तरीके से आपको कचौरियों को बना लेना है। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट बनी है। तो फिर से हम तेल में कचौरियों को डालते जाएंगे। आप एक एक कचौरी बनाते जाइए और तेल में डालते जाइए इस तरह से। ये देखिए, तो कढ़ाई में जितनी कचौरियाँ आ जाएंगी एक साथ आपको उतनी कचौरियाँ डालते जाना है। और जैसी हल्की सी एक साइड सिकेगी इसे हम दूसरी साइड पलटते जाएंगे। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हर रोज़ इसी तरह से नई नई रेसिपी के लिए। ये देखिए, इस तरह से हमने इसे पलट दिया है सारी कचौरियों को और ये बहुत ही अच्छे से ये फूल गई हैं। तो जैसे ये फूलेंगी गैस का फ्लेम हल्का सा हम बढ़ा देंगे और इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इसी तरीके से सारी कचौरियों को आपको फ्राई कर लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट ये बनती हैं। तो एक बार अगर आप इसे बनाओगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। बच्चे बड़े सभी को ये पसंद आने वाली है। और यहाँ पर हमने सारी कचौरियों को फ्राई कर लिया है। ये देखिए, देखने से आपको पता चल रहा होगा कितनी ये खस्ता बनी है।
तो I hope कि हमारा ये तरीका आपको पसंद आया है। पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं हर रोज़ इसी तरह से नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस कचौरी को एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।